अस्सलाम वालेकुम। SQL की सीरीज़ में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तीन किस्म के ऑपरेटर्स, जिसको कंबाइनिंग क्लॉज ऑपरेटर्स भी बोलते हैं। फॉर एग्जांपल AND, और या AND NOT. ठीक है, तीन ऑपरेटर्स देखते हैं और इनका यूज़ देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्यूरी ऐड करते हैं। यहाँ पे करते हैं सिलेक्ट, सिलेक्ट एस्टेरिक, यहाँ पे लिखते हैं फ्रॉम प्रोडक्ट्स। ठीक है जी, इसको हम रन करते हैं तो यहाँ पे ये हमारे पास आ गया। बाय the way run करने का शॉर्टकट क्या है, जब आप इस पे होवर करेंगे तो आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन अगर आप जाते हैं यहाँ पे स्क्रिप्टिंग के ऊपर, क्वेरी के ऊपर, एग्जीक्यूट ऑल और सिलेक्शन, कंट्रोल शिफ्ट एंटर से आप इसे रन कर सकते हैं। ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट एंड एंटर के साथ, सही हो गया, कंट्रोल शिफ्ट एंड एंटर के साथ, सही है, ये इसका शॉर्टकट है। तो अब हमने क्या किया, ये सारे के सारे ऑपरेटर्स यहाँ पे मंगा लिए जिनका नाम है प्रोडक्ट कोड, सॉरी सारे के सारा टेबल यहाँ पे हमने व्यू कर लिया। ठीक है, अब हमने क्या किया, यहाँ पे वेयर क्लॉज का यूज़ करना है। ठीक है, वेयर पहला चीज़ मैं लिखता हूँ जिनकी प्रोडक्ट लाइन जो है वो क्लासिक कार या मोटरसाइकिल हो। ठीक है, तो मैं कर देता हूँ मोटरसाइकिल्स हो जिनकी, जिनकी प्रोडक्ट लाइन जो है इज़ इक्वल टू हो मोटरसाइकिल्स। ठीक है, उनको हम करते हैं कंट्रोल शिफ्ट एंटर किया, ये रन हो गया और यहाँ पे एरर दे रहा है। क्यों एरर दे रहा है? क्योंकि ये मैंने स्ट्रिंग बंद नहीं की थी। मैंने इसको रन किया और आप ये चेक करें हमारे पास सिर्फ मोटरसाइकिल वाले आ गए। ठीक है, अब सिर्फ मोटरसाइकिल वाले तो आ गए, लेकिन यहाँ पे हम अपने अभी हमने एक और क्लॉज लगानी है। ठीक है, यहाँ पे मैं लगाता हूँ एंड जिनके पास मोटरसाइकिल हो और उनकी जो क्वांटिटी या बाय प्राइस है, बाय प्राइस कर लेते हैं। ठीक है, बाय प्राइस जो है उसकी वो 65 से अबव हो। ठीक है, and buy price is greater than 65। ठीक है, तो इसको मैं एंटर करता हूँ तो यहाँ पे वो लोग आ गए हैं या वो प्रोडक्ट्स आ गई हैं जिनकी बाय बाय प्राइस जो 65 से अबव है। अब आप चेक करें कि ये AND ऑपरेटर का क्या मतलब होता है कि इसकी दोनों साइड साइडों पे जो कंडीशन है वो पूरी हो, ये वाली भी और ये वाली भी, मतलब इसके दोनों हाथ काम करते हैं। समझ आ गई बात की? AND ऑपरेटर के दोनों हाथ काम करते हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर हम यहाँ पे और लगाते, ठीक है, और को मैं रन करता तो आप चेक करें क्या हुआ है, जिनकी मोटरसाइकिल्स है वो भी आ गए हैं और जिनकी प्राइस 65 से अबव है वो भी आ गए हैं। तो इसमें क्या हुआ, आइदर ये कंडीशन पूरी हुई है या ये कंडीशन पूरी हुई है। तो इसमें क्या लेना देना होता है, इसमें ये होता है कि और के एक साइड वाली भी कंडीशन पूरी हो रही हो तो वो रिजल्ट आ जाते हैं। ठीक है, मस्ट नहीं होता कि दोनों ही पूरी होनी है। ठीक है, अगर ये पूरी हो रही है तब भी आ गया, अगर ये पूरी हो रही है तब भी आ गया। ठीक है, तो एक रिकॉर्ड के अंदर अगर इन दोनों में से एक भी कंडीशन है तो वो रिकॉर्ड शो हो जाएगा। ठीक है, एंड में क्या था, अगर एक रिकॉर्ड के अंदर या एक रो के अंदर अगर ये दोनों कंडीशन पूरी हो रही हैं कि 65 वाला भी है और बाय प्राइस के बाद मोटरसाइकिल जो है वो उनकी प्रोडक्ट लाइन है, ठीक है। इसको बोलते हैं एंड और और ऑपरेटर, ठीक हो गया। अब यहाँ पे हम लिखते हैं और लगाने के बाद, अब यहाँ पे अगर हम एक और कंडीशन लगाएं जिसको हम कह दें एंड, ठीक है, एंड हम एक और कंडीशन लगा के बोल देते हैं कि उनका जो एम एस आर पी है ना वो भी ग्रेटर देन 100 हो, ठीक है, M S R P greater than 100। इसको रन करते हैं तो अब हमारे पास क्या आ रहा है, गौर से देखिएगा। हमारे पास यहाँ पे और आ रही है, मतलब प्रोडक्ट लाइन मोटरसाइकिल है, उसकी बाय प्राइस अगर 65 भी है, ठीक है, मोटरसाइकिल हो या कोई भी चीज़ हो उसकी बाय प्राइस 65 भी है तो वो भी आ जाएगा और मोटरसाइकिल भी आ जाएगी, ठीक हो गया। एंड then यहाँ पे उसके बाद एम एस आर पी जिसकी ग्रेटर देन 100 है वो भी आ गया, ठीक है। अब होता क्या है इसमें, एंड ऑपरेटर की दोनों साइडों पे चलने वाली दोनों चीज़ें पूरी होंगी, ये भी और ये भी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसके दरमियान और आ जाएगा। अब इसको और डिफाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं इसके ब्रैकेट लगा देता हूँ, अब आपको क्लियर होगा ये क्या चल रहा है। ये एक और कमांड है, इसका मतलब है कि प्रोडक्ट लाइन जिसकी ये वाली है मोटरसाइकिल, ठीक है, वो भी पूरी होगी और सेकंड कंडीशन ये वाली पूरी होगी, ठीक है, एक ये कंडीशन होगी और एक ये वाली कंडीशन होगी। इसको रन करके देखते हैं तो यहाँ पे हमारे पास रिजल्ट्स वो आ रहे हैं जिनकी प्रोडक्ट लाइन मोटरसाइकिल है, ठीक है, या उसके पास बाय प्राइस और M S R P greater than 165 है, ठीक है। तो आप यहाँ पे चेक कीजिए, जिसकी लेस देन 65 होगी ना वो ज़रूर मोटरसाइकिल होगी, ये चेक करें, ठीक है, क्योंकि ये पहली कंडीशन को पूरी कर रही है। यहाँ पे लेस देन 65 की अगर कोई और आती है तो वो बेसिकली मोटरसाइकिल है, लाइक दिस वन, इस वजह से वो वहाँ पे आ रही है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे नॉट लगा दें तो देखिए क्या होगा, चेक करें। अब ये हुआ है कि हमने नॉट लगा दिया कि प्रोडक्ट लाइन मोटरसाइकिल ना आए लेकिन बाय प्राइस और ये सारी चीज़ें आती रहें। अब यहाँ पे अगर मोटरसाइकिल आती है तो ये इस कंडीशन की वजह से आएगी, ठीक है, वो बेसिकली इस कंडीशन की वजह से नहीं आएगी। इसको और रिफाइन करने के लिए मैं यहाँ पे कह देता हूँ, अगर नॉट लगाऊँ यहाँ पे तो क्या होगा, सिर्फ मोटरसाइकिल आएंगी जिनकी बाय प्राइस जो है वो 65 नहीं होगी। इमेजिन यहाँ पे एरर आ गई, बाय प्राइस के क्या आ रहा है, लेट मी सी, ये कहते हैं जी यहाँ पे नहीं होगी AND NOT, अब ठीक है, AND NOT लगाना है। तो इसमें चेक करें, अगर हम यहाँ पे 65 लगा रहे थे तो हमने साथ में AND NOT लगा दिया, जिसका मतलब क्या हुआ, इस क्लॉज का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि हमने इसको बाय प्राइस लेस देन कर ली है, less than and equal to 65 कर ली है। समझ आई क्यों? क्योंकि ये हमने कंडीशन लगाई और इसको नॉट कह दिया, मतलब इसके उल्ट चल पड़े। वो होते हैं ना कुछ बंदे आपसे मशवरा लेते हैं ना, लेकिन हमेशा उस, उस मशवरे का उल्ट करते हैं। तो ये वही चीज़ समझ लें कि यहाँ पे आपसे मशवरा लेके किसी ने उल्ट कर लिया उसका। तो बेसिकली उसने क्या किया, उसने आपने उसे कहा कि पैंसठ से ज़्यादा वाली जो बाइक्स हैं वो ख़रीदना, ठीक है। वो क्या करता है, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, लेकिन वो क्या करता है, वो लेस देन एंड इक्वल मतलब पैंसठ या पैंसठ से नीचे वाली ख़रीद लेता है, ठीक है। तो AND NOT का मतलब यह है कि मशवरा लेके उसके उल्ट चलने वाले बंदे जो होते हैं। यहाँ तक आपको समझ आ गई है, बिल्कुल पक्की बात है। अब यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ जिसको हम बोलते हैं IN क्लॉज, ठीक है। इस IN क्लॉज में हम क्या देखेंगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं कहता हूँ कि प्रोडक्ट लाइन जो है वो मोटरसाइकिल हो, ठीक है। मैं साथ में ये भी कह देता हूँ कि मोटरसाइकिल के साथ साथ यहाँ पे और product line is equal to, मैं यहाँ पे उसे कह देता हूँ क्लासिक कार, ठीक है, क्लासिक कार कह देता हूँ इसे, सही हो गया। अब इसको रन करके देखते हैं कि ये क्या क्या कर रहा है। मोटर क्लासिक कार के स्पेलिंग मुझे ठीक नहीं लग रहे, इसको हम करते हैं comment out just to see कि हमारी गलती कहाँ पे है, और रन करते हैं। क्लासिक कार्स ये आना था, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख भी सकते हैं। तो यहाँ पे देखें हमारे पास क्लासिक कार्स और मोटरसाइकिल दोनों आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमने और कंडीशन लगाई है। अब एक यहाँ पे एक और, और लगा के मैं कह देता हूँ, अगर इसको मैं दोबारा से ऐसे करूँ, क्लासिक कार्स और मोटरसाइकिल, और साथ में कंडीशन लगा दूँ कि बाय प्राइस उसकी पचास से या सिक्सटी फाइव से ज़्यादा हो, अगेन वही पुरानी कंडीशन, और यहाँ पे लगाऊँ buy price is greater than sixty five, ठीक है। तो ये हमारे पास तीन कंडीशंस पूरी हो रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ट्रक्स एंड बसेस अगर हम लगाते तो क्या होना था, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमने और के साथ तीन चीज़ें लगा ली हैं, ऐसे आपको समझना आसान हो जाएगा। बेसिकली प्रोडक्ट लाइन is equal to this. मैं इसको रन करता हूँ तो आप देखें हमारे पास मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल्स, क्लासिक कार्स और साथ में ट्रक्स एंड बसेस तीन आ रही हैं कंडीशंस। अब जो आप यहाँ पे इस कोड को गौर से देखें तो हमने क्या किया है, हमने बेसिकली यहाँ पे तीन चीज़ों की कंडीशन लगाई है कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसको हल करने का एक और तरीका भी होता है, ठीक है। अब अगर कोई नया बंदा होगा वो बोलेगा कि यार और के बाद आप सिंपली ऐसे कर देते, क्योंकि तीन तीन दफ़ा क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि मतलब ये है कि और के इर्द गिर्द में हम कंडीशन पूरी लिखनी होती है, यहाँ पे हमें पूरी कंडीशन लिखनी पड़ेगी, हम इसको कंबाइन नहीं कर सकते एक में। इसी वजह से यहाँ पे पूरी कंडीशन लिखने के लिए हमें एक फार्मूला यूज़ करना पड़ता है जिसको हम बोलते हैं IN क्लॉज, ठीक है। वो कैसे यूज़ करनी है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ वेयर प्रोडक्ट लाइन IN, इसके बाद ब्रैकेट ओपन, ब्रैकेट ओपन करने के बाद और की जगह पे यहाँ पे कॉमा आ गया, यहाँ पे भी कॉमा आ गया, ठीक है, और यहाँ पे ब्रैकेट बंद होगी। तो हमने क्या किया, बेसिकली हमने IN कमांड को यूज़ करके बताया कि प्रोडक्ट लाइन के अंदर अगर मोटरसाइकिल, क्लासिक कार जो ट्रक्स एंड बसेस हैं उसको हमारे सामने ले आओ। तो ये आपके सामने IN कमांड लगी, motorcycle, classic cars and trucks and buses तीनों आ गई, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे IN को फंक्शन को यूज़ करें, इसका मतलब यही है कि तीनों में से कोई भी हो, ठीक है, तीनों भी हो सकती हैं, ठीक है, एक रिकॉर्ड के अंदर तीनों में से कोई भी है तो वो आ जाएगा, मतलब इसमें सिर्फ क्लासिक कार है ना, एक कंडीशन पूरी हो रही है इन तीनों में से तो वो आ जाएगा। इनका मतलब होता है और, ठीक है, इन तीनों के दरमियान और लगा हुआ है। अब अगर आप सेम को मैं कॉपी करूं और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करके पहले वाले को कमेंट आउट कर दूं तो देखते हैं क्या बनता है। अब यहाँ पे देखें मैंने IN लगाया ना, यहाँ पे अगर इसे मैं NOT IN कर दूँ, फॉर एग्जांपल मैं इस तरीके से कर दूँ, जस्ट इमेजिन, तो इसका मतलब है कि प्रोडक्ट लाइन जिसके अंदर ये तीनों कंडीशंस ही ना हों, ठीक है, लेट्स सी, तो आप देखें कि यहाँ पे वो तीनों में से कोई भी नज़र नहीं आएगी, सही है। विंटेज कार, प्लेन्स, ट्रेन्स, ये सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं, but you will not see these conditions. तो NOT IN और IN फंक्शन यहाँ पे आपको समझ आ गया होगा, जैसे हम क्लॉजेज बोलते हैं। तो इस तरीके से पे आप AND, AND, AND NOT और उसके बाद और, और NOT फंक्शन और IN फंक्शन की क्लॉजेज जो हैं उन्हें यूटिलाइज करके अपने कोड को रिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं जी, जहाँ पे और भी अच्छे वाली क्लॉजेज मैं आपको बताने वाला हूँ जो बहुत हैंडी होंगी और इंशाल्लाह हम उसे देख के बड़ा लुत्फ़अंदोज़ भी होंगे। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और इस चैनल को शेयर करें। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।